महाराष्ट्र के आराध्य दैवत श्री छत्रपति शिवाजी महाराज। श्री छत्रपति शिवाजी महाराज, उनका जन्म 19 फरवरी 1630 में जुन्नर पुणे स्थित शिवनेरी किले में हुआ था। छत्रपति शिवाजी महाराज की माता का नाम था माता जीजाबाई। उनके पिताजी का नाम था शाहजी राजे भोसले। शिवाजी महाराज का पूरा नाम शिवाजी शाहजी भोसले था। शिवाजी महाराज को बचपन से ही अपनी माता के प्रति अधिक लगाव था। उनकी आदर्श थी अपनी माता। माता जो धर्म ध्यान करती थी, सभी के साथ अच्छा आदरपूर्व व्यवहार करती थी। यह सब बाल शिवाजी बचपन से देखते और सीखते आ रहे थे। उनके दिल में भी स्त्रियों के प्रति आदर और सम्मान की भावना हमेशा रहती थी। बुजुर्गों को भी आदरयुक्त सम्मान देते थे छत्रपति शिवाजी महाराज। छत्रपति शिवाजी महाराज के निर्भयता, धाड़स, पराक्रम और दूसरों के लिए मदद करने की भावना के बहुत किस्से मशहूर हैं। आज मैं आपको उन किस्सों में से एक किस्सा सुनाता हूँ। उनके हर किस्सों में पराक्रम, धाड़स और दूसरों के लिए कुछ करने की भावना स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। यह उस समय की बात है जब पुणे के करीब नचनी गांव में एक भयानक तेंदुए का आतंक छाया हुआ था। वह तेंदुआ अचानक ही कहीं से हमला करता था और जंगल में ओझल हो जाता था। सभी गांव वाले इस तेंदुए के आतंक से परेशान थे। उनको उनकी इस समस्या का समाधान नहीं मिल रहा था। सभी हमेशा चिंतित रहते थे कि हमारे बच्चे और घर वालों का क्या होगा अगर ये तेंदुआ हमारे घर में आकर हमला कर देगा। तभी गांव के किसी बुजुर्ग ने कहा कि क्यों ना हम हमारी समस्या लेकर शिवाजी महाराज के पास जाए, शायद वो हमारी कुछ मदद करे। सभी डरे हुए गांव वाले अपनी समस्या लेकर शिवाजी के पास पहुंचे और विनती करते हुए कहा, हमें इस भयानक तेंदुए से बचाइए महाराज। वह अब तक न जाने कितने बच्चों को मार चुका है। ज्यादातर वह तेंदुआ तब हमला करता है जब हम सब सो रहे होते हैं।
महाराज शिवाजी ने धैर्यपूर्वक ग्रामीणों की समस्या सुनी और उन्हें ढाढ़स बंधाते हुए कहा, आप लोग निश्चिंत रहे, चिंता मत करिए, आपकी मदद करने के लिए ही मैं यहाँ हूँ। फिर शिवाजी अपने सिपाहियों, यश जी और कुछ सैनिकों को साथ लेकर जंगल में तेंदुए को मारने के लिए निकल पड़े। बहुत ढूँढने के बाद भी तेंदुआ नहीं मिल रहा था। दिन भर ढूंढते ढूंढते अचानक तेंदुआ सामने आया। जैसे ही तेंदुआ सामने आया, सैनिक डर के मारे पीछे हट गए। पर शिवाजी और यश जी बिना डरे ही तेंदुए पर टूट पड़े और पलक झपकते ही तेंदुए को मार गिराया। जैसे ही गाँव वालों को तेंदुए को मारने की खबर मिली, तब वो खुश हो गए। उनकी भयानक समस्या का अंत हो गया। उनके चेहरे से डर निकल गया। सबके चेहरे पर खुशी के आँसू आ गए और खुशी खुशी सब शिवाजी महाराज को मिलने गए। शिवाजी महाराज को मिलने गए और उन्होंने नारा लगाया, जय शिवाजी, जय शिवाजी, शिवाजी महाराज की जय हो, शिवाजी महाराज की जय हो। शिवाजी महाराज भी खुश हुए। उन्हें गाँव वालों से यही उम्मीद थी कि उनके चेहरे से ये डर निकल जाए और सब खुशी आनंद से रहे। सुना दोस्तों, ये किस्सा है हमारे महाराष्ट्र के आराध्य दैवत श्री छत्रपति शिवाजी महाराज का। आओ हम सब मिलकर शिवाजी महाराज की जय का नारा लगाए। जय शिवाजी, जय छत्रपति शिवाजी महाराज, जय छत्रपति शिवाजी महाराज।